नमस्कार प्यारे साथियों, मैं फतेहपाल नायक आप सभी का Nayak IAS academy पर हार्दिक स्वागत करता हूं। और आज आप पढ़ेंगे फिजिक्स का अगला पार्ट। ठीक है, तो फिजिक्स का अगले पार्ट में अगर आज बात करें तो पहले क्वेश्चन की, तो आज का आपका पहला क्वेश्चन है, देखिए इंटीग्रेटेड सर्किट बोले तो शॉर्ट में बोले आईसी। आईसी चिप पर किसकी परत लगाई जाती है? ठीक है, तो मान लीजिए ये आपकी आईसी है, ठीक है ना। तो आईसी आप सभी ने देखी होगी, जैसे इलेक्ट्रॉनिक प्लेटें हैं, जैसे आपकी टीवी है, रेडियो है, मोबाइल है आदि के अंदर जो नीचे प्लेटें होती है, प्लेटों के ऊपर लगी होती है आपकी आईसी। ठीक है, और आईसी पर किसकी परत चढ़ाई जाती है? तो आपकी अगर बात करें सिलिकॉन की, निकल की, आयरन की, सिल्वर, सिलिकॉन की या फिर निकल की या फिर आयरन या फिर सिल्वर बोले तो चांदी या फिर कॉपर बोले तो तांबा, यानी इस किस धातु की जो कि परत है जो कि इंटीग्रेटेड सर्किट है यानी आईसी पर चढ़ाई जाती है। ठीक है, तो आईसी पर किस धातु की परत चढ़ाई जाती है? तो आईसी पर सिलिकॉन की परत चढ़ाई जाती है। ठीक है, आईसी पर सिलिकॉन की परत चढ़ाई जाती है। अगर आईसी तो एग्जाम में क्वेश्चन आता है आईसी की फुल फॉर्म क्या है, यानी बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि आईसी की फुल फॉर्म क्या है, तो आईसी की फुल फॉर्म है इंटीग्रेटेड सर्किट। ठीक है, <clears throat> IC किसकी बनी होती है या फिर किसकी परत चढ़ाई जाती है, तो हमेशा याद रखिए आईसी के ऊपर जो कि सिल्वर ऑक्साइड की परत चढ़ाई जाती है, सिलिकॉन ऑक्साइड की परत चढ़ाई जाती है, है ना। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर किसकी परत चढ़ाई जाएगी, सिलिकॉन की। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपका है, देख लीजिए, घरेलू विद्युत सप्लाई। ठीक है, घरेलू विद्युत सप्लाई के दौरान काले रंग का आवरण युक्त तार है, विद्युत मान्य तार या भू तार या उदासीन तार या फिर फ्यूज तार या फिर इनमें से कोई नहीं। तो सबसे पहले आप क्या करिए, आप क्वेश्चन को देखकर समझ गए होंगे कि घरेलू विद्युत सप्लाई में यानी आपकी घरेलू वायरिंग के अंदर, घरेलू वायरिंग के अंदर आपके कितने वायर होते हैं? ठीक है, ये आपके मुख्य रूप से आपके घर में 3 वायर होते हैं। ठीक है, मुख्य रूप से कितने वायर होते हैं? 3 वायर होते हैं, यानी आपका रेड, ब्लैक और आपका ग्रीन। ठीक है, रेड, ब्लैक और ग्रीन। बात करें तो लाल, लाल, काला और हरा, ठीक है। लाल, काला और हरा बोले तो रेड, ब्लैक और ग्रीन, यानी ये सब किस किस के लिए उपयोग में आता है। तो सामान्यतः अगर बात करें तो 3 वायर होते हैं घरेलू वायरिंग के अंदर। कंप्लीट आपके माना जाए तो 3 वायर होते हैं। अर्थिंग के आईएसआई के कोड के अनुसार आपके 3 ही वायर आपके कलर में फिक्स होने चाहिए। बाकी अन्यथा आपके है इसमें <clears throat> blue भी है, ब्लू होंगे या फिर व्हाइट भी आएगा, या फिर आप पे यानी बहुत सारे कलर के वायर होंगे घरेलू वायरिंग के अंदर। लेकिन मुख्य रूप से 3 वायर को आपको पता होना चाहिए। आईएसआई के नियम के अनुसार आपके 3 वायर मुख्य कलर कोड है, ठीक है। बाकी आप किसी को दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो आप क्या कर सकते हैं, अब अगर रेड वायर को किसका जो कि चूज करेंगे तो जो कि रेड है वो हमारे फेज का है। रेड वायर होगा वह हमेशा किसका होगा, फेज का। यानी घरों के अंदर मुख्य रूप से 3 तार होते हैं, एक तो फेज आता है, एक न्यूट्रल आता है, एक अर्थ का आता है, ठीक है ना। तो 3 वायर है तो हमेशा क्या होता है, फ्यूज का तार होता है वह किस कलर का होता है, फेज तार। फेज वायर किस कलर का होता है, फेज वायर किस कलर का होता है, लाल कलर का या फिर रेड कलर का। अगर बात करें ब्लैक कलर की तो ब्लैक कलर किसका होता है, न्यूट्रल का। ब्लैक किसका होता है, न्यूट्रल का। न्यूट्रल का बोले तो उदासीन, ब्लैक न्यूट्रल, ठीक है। तो चलिए यहां से आप देख सकते हैं आपका रेड है जो आपका फेज वायर हो जाएगा, यानी आपका लाइव वायर हो जाएगा, आप कहे तो जीवित वायर हो जाएगा, ठीक है। अगर उसका आप उदासीन की बात करें तो एक होता है फेज और न्यूट्रल, है ना। तो आपके सप्लाई के अंदर 2 वायर लगते हैं ना, एक फेज और दूसरा न्यूट्रल होता है, यानी दोनों के माध्यम से आपको जो कि घरों में सप्लाई मिलती है। तो दोनों किस क्रम में होते हैं, श्रेणी जो कि समांतर क्रम में होते हैं ना। तो आप समझ सकते हैं। तो ये 2 वायर होते हैं आपके मेन लाइन के, कितने वायर होंगे, 2 वायर होंगे। जबकि आपका अर्थिंग है या फिर भूतार है तो है ना, तो इसको आपको अर्थिंग के कहाँ से करना होगा, घर से आपको अर्थिंग करके वैसे आपको लिखना होगा। तो आप अच्छी तरीके से समझ सकते हैं। आपका पीछे से पावर हाउस वगैरह से आपके ओनली फॉर 2 वायर मिलते हैं, न्यूट्रल वायर आपके फेज वायर। तो दोनों के कलर कोड से हो जाएंगे रेड और ब्लैक हो जाएंगे, है ना। अब आपके पास हरा वायर है, हरा वायर आपका किसका हो जाएगा, अर्थिंग का।
हरा वायर किसका होगा? अर्थिंग का। अर्थिंग हम क्यों करते हैं कि हमारे उपकरणों की सुरक्षा के लिए हम घरों के अंदर अर्थिंग का वायर डालते हैं वायरिंग के अंदर, फिर उस अर्थिंग के वायर को लेकर आप जो कि भूमि से संयोजित कर देते हैं, जो आपके नॉर्मल आपके करंट वगैरह है जो कि आपके भूमि के अंदर चला जाता है, इसके कारण आपको नॉर्मल शॉक न लगे, यानी आपको विद्युत झटका न लगे। इस कारण क्या करते हैं आप जो कि आपके भवनों की वायरिंग को अर्थिंग करते हैं। तो आप अच्छी तरह से समझ सकते हैं, फेज वायर लाल कलर का होता है या फिर रेड कलर का, न्यूट्रल वायर ब्लैक कलर या फिर काला कलर का होता है, और आपका अर्थिंग है जो कि आपके ग्रीन बोले तो हरा कलर का होता है। तो आप अच्छी तरीके से समझ सकते हैं, भूमि तार है किस कलर का? हरा, ठीक है। भूमि तार है बोले इसको बोलते हैं अर्थिंग। <clears throat> क्या बोलते हैं? अर्थिंग। भू तार अर्थिंग, उदासीन तार न्यूट्रल, और <clears throat> ये भाव का फ्यूज तार बोले तो फेज तार, है ना। तो आप अच्छी तरीके से समझ गए कि यहाँ पर ब्लैक वायर पूछा आपने ना, यानी काले रंग का आवरण युक्त तार किसका होता है? तो काले कलर का आवरण युक्त तार होता है आपका उदासीन तार, ठीक है। तो आप उदासीन को राइट कर सकते हो, ठीक है ना। <clears throat> चलिए तो अगला क्वेश्चन देखिए, एक तार में बहती विद्युत धारा एक विभवांतर प्रत्येक को दुगुना बढ़ा दिया जाए, या एक नहीं है एवं है, ठीक है। यहां कहता है एक तार में बहती विद्युत धारा एवं विभवांतर प्रत्येक को दोगुना बढ़ा दिया जाता है, दोगुना बढ़ा दिया जाता है तो विद्युत शक्ति पर क्या प्रभाव पड़ेगा? विद्युत शक्ति पर प्रभावित नहीं होगी, 4 गुना बढ़ जाएगी, 2 गुना बढ़ जाएगी, या फिर घटकर आधी हो जाएगी, या फिर इनमें से कोई नहीं। यहां पर मान लीजिए धारा थी, ठीक है भाई, विद्युत धारा मान लीजिए 5, ठीक है, और मान लीजिए आपका विभवांतर या फिर वोल्टेज, वोल्टेज आपका कितना था? 220 वोल्ट, है ना। <clears throat> तो इसका कहने का मतलब है कि विद्युत धारा को तो कर दिया 10 एम्पियर, ठीक है, और आपके वोल्टेज को कर दिया 440 वोल्टेज, ठीक है। अगर दोनों को डबल कर दिया यानी दोगुना बढ़ा दिया जाता है तो इससे आपकी शक्ति पर क्या फर्क पड़ेगा? <clears throat> ठीक है, तो शक्ति पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो अगर क्या वोल्टेज और आपके धारा को बढ़ा देने पर शक्ति पर किसी प्रभाव का प्रभाव नहीं पड़ेगा, किसी प्रकार का प्रभाव किस पर नहीं पड़ेगा? शक्ति पर। <clears throat> इन दोनों को बढ़ाने से जो कि आपकी पावर है उस पर किसी प्रकार का असर नहीं पड़ता है, बोले तो प्रभावित नहीं होगी, ठीक है, प्रभावित नहीं होगी, यानी ए ऑप्शन आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। तो शक्ति आपकी प्रभावित नहीं होगी।
चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, 220 वोल्टेज जनरेटर से एक बल्ब जुड़ा है। कितना? एक बल्ब जुड़ा है और 220 वोल्टेज जनरेटर से, धारा 0.5 एम्पियर है, तो बल्ब की शक्ति ज्ञात करें, बल्ब की शक्ति ज्ञात करें। अब शक्ति बोले तो शक्ति ज्ञात करने का सूत्र है, देखो P बराबर V into I, P बराबर V into I, तो P बराबर V into I। अब P किसका मतलब है, P किसको प्रदर्शित कर रहा है? शक्ति बोले तो पावर, ठीक है, शक्ति या फिर पावर। V किसको करता है? वोल्टेज को। V किसको करता है? वोल्ट को। I किसको प्रभावित जो कि प्रदर्शित करता है? धारा, एम्पियर, ठीक है। यहां से आप समझ गए P बराबर पावर बोले तो शक्ति, V बराबर वोल्टेज, I बराबर धारा। अब अगर पावर ज्ञात करने का सूत्र है V into I, ठीक है। अब आपके पास देखो पावर ज्ञात करने के लिए सूत्र है V into I, तो आपके पास V उपलब्ध है और I भी अवेलेबल है, तो आप क्या करिए, वोल्टेज और धारा को दोनों को गुणा कर दीजिए और जितना भी अगर आपको प्राप्त होता है आंकड़ा वह आपकी क्या हो जाएगी, शक्ति प्राप्त हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख लीजिए, यहाँ पर ऐड कर लिया होगा तो इसको मैं मिटा देता हूं, ठीक है ना। तो आप क्या करें, P बराबर, ये आपके P हो गया, P बराबर V कितना है 220 इंटू I कितनी है 0.5 एम्पियर। अब आप क्या करिए, 220 को 0.5 से गुणा करिए, तो 220 को 0.5 से गुणा करने पर कितना प्राप्त होता है, 110 वाट, ठीक है। कितना आता है 110 वाट। और वाट किस क्यों प्रदर्शित किया, वाट बोले तो शक्ति का मात्रक क्या है, इसको W से क्यों प्रदर्शित किया, क्योंकि शक्ति का मात्रक है, शक्ति का मात्रक या फिर शक्ति की इकाई क्या है, वाट, W से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है ना। तो यहां पर शक्ति ज्ञात करने का सूत्र है V into I, V हमारे पास है 220 वोल्टेज और I हमारे पास है 0.5 एम्पियर। तो 220 वोल्टेज जनरेटर से एक विद्युत बल्ब जल रहा है और वह कितनी धारा ले रहा है, धारा ले रहा है 0.5 एम्पियर। तो वह कितने वाट का है, कितने वाट का है आपके 110 वाट का, जो कि आपका बल्ब है। तो बल्ब का वाट कितना हो गया, 110।
कितने वाट का बल्ब? 110 वाट का। ठीक है, कौन सा बल्ब हो गया? ये बल्ब हो गया। अब इसकी आप धारा भी निकाल सकते हो। यहाँ पर 110 वाट का बल्ब दे रखा हो और 220 वोल्टेज सप्लाई दे रखी हो तो आपका धारा भी ज्ञात कर सकते हो। ठीक है, यानी इसके माध्यम से आप धारा ज्ञात कर सकते हो। और अगर 110 वाट जो कि वाट आपकी शक्ति दे रखी हो और उधर है ना 0.5 वाट आपकी धारा दे रखी हो तो आप इसका वोल्टेज भी ज्ञात कर सकते हो। ठीक है, हमारे पास कम से कम दो जो कि जानकारी होनी चाहिए, तो आप समझ सकते हो हमारे पास दो का आंकड़ा होना चाहिए, या फिर धारा या फिर वोल्टेज का हो, या फिर शक्ति या फिर धारा का हो, या फिर वोल्टेज या फिर शक्ति का हो, यानी कम से कम दो आंकड़ा प्राप्त होना चाहिए, तीसरा आप अपने आप निकाल सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी बोले तो 110 वाट का बल्ब होगा। ठीक है, किसी एसी जनरेटर तथा डीसी जनरेटर में एक मूलभूत अंतर होता है, ये कौन सा है? यानी एसी और डीसी जनरेटर दोनों के अंतर, जो कि अंतर कौन सा होता है, दोनों जनरेटरों के अंदर अंतर होता है। देखो एसी जनरेटर में विद्युत चुंबक होता है, जबकि डीसी जनरेटर में जो कि स्थायी चुंबक होता है। ये कोई परफेक्ट जवाब नहीं होगा। ठीक है, एसी जनरेटर में सर्पिवलय होते हैं, जबकि डीसी जनरेटर में दिक परिवर्तन। ठीक है, अब मैंने भी आपको बताया था एसी है जो कि आपकी एक बार घटते या फिर एक बार बढ़ते क्रम में चलती है, यानी वह सर्पिलाकार में चलती है, एक बार प्लस एक बार माइनस, एक बार प्लस एक बार माइनस, जबकि डीसी डायरेक्ट करंट, यानी एक बार जैसे चलती है वैसे के वैसे सीधा चलता रहता है, क्योंकि डीसी में कोई उतार चढ़ाव नहीं होता है। तो ये हो जाता है आपका एसी और डीसी में अंतर। ठीक है, यानी एक तो सर्पिलाकार होती है और दूसरा होता है आपका डायरेक्ट। ठीक है, यानी दिक परिवर्तन डायरेक्ट होता है। तो ये आपका अंतर हो जाएगा एसी और डीसी के अंतर, यह हो गया फिक्स। जबकि डीसी जनरेटर उच्च वोल्टता का जनन करता है, कोई जरूरी नहीं है। एसी जनरेटर उच्च वोल्टता का जनन करता है, कोई जरूरी नहीं। तो ये आपका क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। जबकि बी ऑप्शन आपका एसी जनरेटर में सर्पिलाकार होती है, डीसी जनरेटर में दिक परिवर्तन होता है। तो ये आपका हो जाएगा करेक्ट आंसर। तो आप ऑप्शन नंबर बी को राइट कर सकते हो। ठीक है, तो चलिए अगला क्या है देखिए, यदि 60 वाट का बल्ब प्रतिदिन 5 घंटे प्रयोग किया जाए, 60 वाट का बल्ब है प्रतिदिन 5 घंटे जलता है, तो 30 दिन में कितने यूनिट विद्युत खर्च कर देगा? 30 दिन में कितने जो कि यूनिट विद्युत खर्च कर देगा? तो सबसे पहले आप देखें, यूनिट छोड़ो, सबसे पहले आप वाट ज्ञात करिए। ठीक है ना, देखो 60 वाट का बल्ब है और 5 घंटे जलता है। तो सबसे पहले आप ये चीज नोट करें कि अगर 60 वाट के एक बल्ब को आप 5 से गुणा कर लो, ठीक है भाई, अगर 5 घंटे जलता है मतलब एक दिन में 5 घंटे चलता है, है ना, एक दिन में 5 घंटे चलता है, तो आप क्या करें 60 इंटू 5, ये हो गया एक दिन का, ये एक दिन का रिकॉर्ड हो जाएगा। तो 6 पंजे 30, कितना हो जाएगा, 6 पंजे 30, ठीक है। तो वह एक दिन में 300, एक दिन में कितना हो जाता है, 300 वाट विद्युत खर्च कर लेता है, 300 वाट विद्युत खर्च कर लेता है, है ना। तो ये हो गई आपके एक दिन की जानकारी, है ना, ये हो गई एक दिन की जानकारी। अब हमें चाहिए 30 दिन की जानकारी, कितने दिन की, 30 दिन की। तो आप क्या करें इसको, अब एक दिन की तो कितनी हो गई 300, अब 30 दिन की जानकारी के लिए आप क्या करें, यानी या तो 300 300 को 30 बार ऐड करो या फिर इसको 3 से गुणा कर दो, ठीक है। तो आप क्या करें, 3 3 9, ये हो गया आपके 900 वाट, है ना। ये कितनी हो गई, 900 वाट। तो ये कह रहा है 30 दिन में, 30 दिन में 60 वाट का बल्ब प्रत्येक दिन 5 घंटा जले तो 30 दिन में ये है 900 वाट विद्युत शक्ति की खपत कर देता है। कितने की, 900 वाट की। अब हमें चाहिए यूनिट में, ठीक है, यूनिट में चाहिए तो आप क्या कर सकते हैं, अगर एक यूनिट बराबर कितना वाट होता है, एक यूनिट बराबर कितना होता है, 1000 वाट। कितना होता है, 1000 वाट होता है। तो हमें इसको 9000 को यूनिट में कवर करने के लिए या फिर यूनिट में परिवर्तन करने के लिए क्या करना होगा, 1000 से भाग कर दो, ठीक है ना, 1000 से भाग कर दो, क्योंकि 9000 हमारे पास कुल शक्ति है, ठीक है, कुल पावर कितनी है, 9000 वाट है शक्ति आपने जो कि 30 दिन में या फिर एक महीने में खर्च की। और हमें चाहिए ओनली फॉर है, जो कि बिजली का बिल बनता है वह यूनिट के आधार पर बनता है, न कि आपके वोट के आधार पर। तो यूनिट के आधार पर बनता है, यानी उसने टोटल यूनिट कितनी खर्च की। तो आप क्या है, एक यूनिट बराबर 1000 वाट होता है। तो आप क्या करें, जितनी भी वोट आता है या फिर पावर आता है, फिर शक्ति आती है, उसको आप 1000 से भाग कर दीजिए, 3 से 3 गया, पीछे कितना रहा, 9 रहा। यानी आपने 30 दिन में 9 यूनिट, 30 दिन में 9 यूनिट विद्युत की खपत की, खपत की थी। ठीक, ये हो गया आपका कंफर्म आंकड़ा कि 30 दिन में आपने 9 यूनिट विद्युत खर्च की। ऑप्शन नंबर बी पे चले जाइए। तो सभी के समझ में आ गया, नहीं आया तो आप इसका शॉर्टकट देख सकते हो। जैसे आप इसका डायरेक्ट आंकड़ा निकालने के लिए आपको एक सूत्र बता देता हूं। आप इसको तो देखो बेसिक माध्यम से निकाला है ना, बेसिक माध्यम से निकाला है, आप इसको चाहे तो सीधा डायरेक्ट भी निकाल सकते हो, ठीक है ना। तो डायरेक्ट इसको कैसे निकाले, यह आपका नो आंसर आ गया, ठीक है ना। तो नो आंसर आ गया। अब आप क्या करें, देखो अगर डायरेक्ट निकाले तो आप सबसे पहले क्या करें, घंटा, डे और वाट तीनों को अलग अलग लिख लीजिए, ठीक है ना। देखो वाट इंटू दिन इंटू घंटा बट्टा यूनिट में कवर करना है 1000 लिखो, ठीक है। अब वाट कितना लिखो, 60 इंटू दिन कितना लिखो 30, कितना लिखो 30, और आपके इधर हो जाएगा आपका 5, ठीक है। तो ये देखो 0 से 0, 0 से 0, तो आप इस माध्यम से इसको हल करके भी आप आसानी से आंसर निकाल सकते हो, ठीक है। तो आप देखिए 2 18 9 यूनिट, ठीक है। ऐसे माध्यम से आप क्या करें, जो कि 2 00 से 00 काट लीजिए, इसके बाद ऊपर वाले 5 से नीचे वाले 10 2, ऊपर के 6 और 3 6 3 18, नीचे 2, तो आप 18 को 2 से काटो, कितना बचेगा 9। इधर आपका कितना यूनिट आ गया, 9 यूनिट आ गया। तो भी यानी सेम टू सेम पहले वाला, ये आपका थोड़ा शॉर्ट लगे तो ये आप देख लेना, अगर वह बेसिक शॉर्ट लगे तो वह देख लेना। ये तो था इसका सूत्र। तो सूत्र हमेशा क्या होता है, जिसने आप क्या करें, दिन घंटा और वाट बट्टा 1000, क्योंकि आपको यूनिट में चाहिए तो आप नीचे बट्टे में 1000 लगाइए, ठीक है। ये आपका सूत्र हो गया, ये सूत्र आप नोट कर सकते हो, है ना, क्योंकि विद्युत खर्च निकालने के लिए आप सूत्र आप घर में याद कर सकते हो। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, जलते हुए विद्युत बल्ब के तंतु का ताप सामान्यतः होता है, ठीक है। भाई जलते का जो कि बल्ब आपका जल रहा है तो उसका साधारणतः टेम्परेचर कितना होना चाहिए, तो साधारण उसका टेम्परेचर होता है आपका 2000 से 2500 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। 2000 से 2500 डिग्री सेंटीग्रेड, डिग्री सेंटीग्रेड से 2500 डिग्री सेंटीग्रेड तक। ठीक है, यानी साधारण तापमान आपका होगा 2000 से 2500 डिग्री सेंटीग्रेड। तो जलते हुए विद्युत बल्ब का तापमान 2000 से जो कि 2500 डिग्री सेंटीग्रेड तक होता है। विद्युत बल्ब में फिलामेंट है, विद्युत बल्ब में फिलामेंट है जो कि आपका किस धातु का लगाया जाता है? टंगस्टन का। टंगस्टन का क्यों लगाया जाता है? क्योंकि उसका गलनांक उच्च होता है, उसका गलनांक अत्यधिक होता है। कितना होता है उसका गलनांक? होता है 3500 डिग्री सेंटीग्रेड तक। उसका गलनांक होता है 3500 डिग्री सेंटीग्रेड तक। इसलिए है जो कि विद्युत बल्ब के अंदर टंगस्टन धातु का जो कि फिलामेंट लगाया जाता है। ठीक है, तो आपका इसको नॉर्मल टेम्परेचर की बात करें तो 2000 से 2500 डिग्री सेंटीग्रेड तक होता है और इसका टंगस्टन धातु का टेम्परेचर आपका लगभग 3500 डिग्री सेल्सियस तक आपका जो कि टेम्परेचर होता है ना, इतना उसको सहन करने के, गलनांक सहन करने की क्षमता होती है। तो आप क्या करें, याद रखिए 2000 से 2500 के लिए सामान्य तापमान, सामान्य तापमान, ठीक है, सामान्य तापमान कितना हो जाएगा 2000 से 2500 के आसपास। ठीक है, तो चलिए ये आपका हो गया साधारण बल्ब का टेम्परेचर। अब देखो अगला क्वेश्चन आपका, एक 100 वाट का बिजली का बल्ब 10 घंटे जलता है तो 5 रुपये प्रति यूनिट की दर से विद्युत खर्च होगा। ठीक है, विद्युत खर्च होगा। अभी देखो सबसे पहले आपको यूनिट ज्ञात करना है, सबसे पहले ज्ञात करना है यूनिट ज्ञात करना है, और यूनिट ज्ञात करने का सूत्र वही है। देखो 100 वाट का तो बल्ब है, 10 घंटे जलता है और हमें आगे दिन नहीं दे रखा है। ठीक है, दिन नहीं दे रखा हो तो आपको क्या करना चाहिए, तो सबसे पहले विद्युत खर्च, विद्युत खर्च क्या करना होगा, वाट इंटू, देखो दिन हो तो दिन इंटू घंटा लिखे, अगर दिन नहीं हो तो सीधा घंटा लिख सकते हो। बट्टा में आपको यूनिट में चाहिए, यूनिट में अगर आंसर चाहिए तो <clears throat> नीचे 1000 लिखिए। ठीक है, क्योंकि 1000 जो कि वाट बराबर एक यूनिट होता है, एक यूनिट होता है। आप यहां पर लिखिए, देखो वाट कितना आपका 100 वाट, 100 इंटू घंटा कितना है 10, कितना घंटा है ठीक है, ये बट्टा में 1000 लिखिए, इससे ये हो जाएगा, इससे ये हो जाएगा, इससे ये हो जाएगा। तो मान लीजिए एक को एक से गुणा करने पर कितना प्राप्त होता है, एक प्राप्त होता है। कितना प्राप्त होता है, एक को एक से गुणा करने पर एक प्राप्त होता है, एक को एक से भाग करने पर क्या आता है, एक। तो हमारे पास यूनिट कितना रहा, हमारे पास एक यूनिट विद्युत खर्च हो गई। कितनी हो गई, एक यूनिट। अब आपके पास एक यूनिट विद्युत खपत हो गई 10 वाट का, जो कि 100 वाट का बल्ब 10 घंटे जले, तो हमारे पास एक यूनिट विद्युत खर्च हो गई। अब आपको करना क्या है, देखो 5 रुपये प्रति यूनिट के दर से विद्युत खर्च होगा। अब हमारे पास एक यूनिट तो विद्युत खर्च हुई और हमें एक यूनिट का 5 रुपया बताया गया है, ठीक है। ये हमारे यहाँ पर देखो 15 यूनिट अगर खर्च होता, ठीक है ना, 15 यूनिट होता तो 15 को 5 से आप मल्टीप्लाई कर देते, यानी जितनी भी होती 15, 17, 18, तो आप उसको 5 से गुणा कर देते, क्योंकि ये 5 रुपये एक यूनिट का खर्च है, एक यूनिट का खर्च है, जितनी यूनिट होती उसका 5 से गुणा कर देते, ठीक है। अगर 200 यूनिट होती तो आप 5 से गुणा कर देते, लेकिन हमारे पास विद्युत खर्च हुई है ओनली एक यूनिट खर्च हुई है, तो आप क्या करें, एक को किससे गुणा करें, 5 से, यानी हमारे पास 5 रुपये जो कि प्रति यूनिट की दर से अगर विद्युत खर्च होता है तो आप एक यूनिट को 5 से करें तो हमारा बिल कितना बनेगा, 5 रुपये। बिल कितना बनेगा, विद्युत का बिल है वह कितना रुपये आएगा, 5 रुपये आएगा। तो आप मान सकते हैं ये 5 रुपये आपका विद्युत का खर्च होगा। ये है 5 रुपये, मतलब अगर आप 100 वाट का बल्ब एक दिन जलाए 10 घंटे तो ये 5 रुपये एक दिन की राशि है, ठीक है। आप अगर 30 दिन जलाए, 30 दिन चलाए तो आपका कितना हो जाता है, 5 3 15, मतलब 150 रुपये, 150 रुपये मंथली आपका बिल बनेगा, ठीक है। तो ये आपका एक दिन का निकल गया। अगर आपको जो कि महीने का, 2 महीने का, 3 महीने या फिर 12 महीने का पूछे तो अब इसके आगे आप उसको क्या कर सकते हैं, ये एक दिन की आ गई तो आप अगर 12 महीने का पूछे, ये आपका, ये तो एक दिन की रेट हो गई, ठीक है। अगर एक महीने का पूछे तो 150, अगर आपको 12 महीने का पूछे तो आप 150 इंटू 12 कर दो, ठीक है ना, और आपका 12 महीने का जो कि विद्युत खर्च है जो कि निकल जाएगा, ठीक है। ये हो गया आपकी <clears throat> साधारण जानकारी, है ना। तो चलिए आप इससे आगे देखिए, ऐसा उपकरण जो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरण करता हो वह क्या कहलाता है। तो आप कौन से उपकरण है जो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरण करता है? यहां से देखिए, मोटर है, जनरेटर है, गतिमान कोयल मीटर है या फिर बैटरी है, ठीक है। यहां पर आपकी मोटर है, ये देखो मोटर है, मोटर किससे किस ऊर्जा को प्राप्त करती है? देखो मोटर तो विद्युत ऊर्जा से तो चलती है, विद्युत ऊर्जा से तो चलती है और आपको यांत्रिक ऊर्जा प्रदान करती है। विद्युत ऊर्जा से चलती है, यांत्रिक ऊर्जा प्रदान करती है। अब जनरेटर है, ये तो यांत्रिक से तो चलता है, यांत्रिक से चलता है और विद्युत ऊर्जा उत्पन्न करता है, विद्युत ही उत्पन्न करता है। हमारी बैटरी है, ये आपकी रासायनिक से चलती है, रासायनिक से चलती है और विद्युत ऊर्जा उत्पन्न करती है। ठीक है, क्या ऊर्जा उत्पन्न करती है? विद्युत ऊर्जा उत्पन्न करती है और चलती किससे? रासायनिक से। ठीक है, तो आपका ये हो जाएगा कि जो कि बैटरी उपकरण ऐसा है जो कि आपका रासायनिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा में उत्पन्न करता है। तो आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन क्लियर हो जाएगा। तो आप समझ सकते हो। अब आप पढ़े एंगस्ट्रम इकाई है। ठीक है, एंगस्ट्रम इकाई किसकी है? तरंग दैर्ध्य की, आवृत्ति की, ऊर्जा की, वेग की या उपरोक्त में से कोई से की नहीं है ना। तो आप तरंग दैर्ध्य की इकाई क्या है? एंगस्ट्रम। ठीक है, आवृत्ति की इकाई क्या है? हर्ट्ज। ऊर्जा की क्या है? ऊर्जा की क्या है? जूल। ऊर्जा की जूल। तो ये आप क्या है, आप समझ सकते हैं तरंग दैर्ध्य की क्या हो गई? एंगस्ट्रम हो गई, आपकी आवृत्ति की हर्ट्ज हो गई, ऊर्जा की क्या हो गई? जूल हो गई। तो आप इस प्रकार समझ सकते हैं कि एंगस्ट्रम किसकी इकाई है? तरंग दैर्ध्य की, है ना। एंगस्ट्रम किसकी इकाई है? तरंग दैर्ध्य की। चलिए, दाब की इकाई क्या है? ठीक है भाई, दाब की इकाई क्या है? न्यूटन प्रति वर्ग मीटर या फिर न्यूटन मीटर या फिर न्यूटन या फिर न्यूटन प्रति मीटर। ठीक है, तो यहां पर आपको साधारणतः ऐसा इकाई क्या है दाब की? दाब की अगर एक मात्रा की बात करें, दाब की इकाई है पास्कल भी है, एक तो पास्कल है, लेकिन आप इसको न्यूटन प्रति मीटर, दाब के अलावा, सॉरी पास्कल के अलावा एक और है न्यूटन प्रति वर्ग मीटर। आप इसको पास्कल भी कह सकते हो और न्यूटन प्रति वर्ग मीटर भी कह सकते हो। यानी दाब की इकाई है उसको न्यूटन प्रति वर्ग मीटर भी कह सकते हो और पास्कल भी कह सकते हो। तो आपका ऑप्शन नंबर ए है जो कि इसका दाब की इकाई का राइट मात्रक हो जाएगा। तो आप अगर ऑप्शन में आपको पास्कल नहीं मिलके ये न्यूटन प्रति वर्ग मीटर मिले तो भी आपका एकदम से सही हो जाएगा। ठीक है, दाब सदिश है या फिर अदिश है? दाब सदिश राशि है या फिर अदिश राशि है? तो आपको बताया था सभी को सदिश और अदिश में अंतर, सदिश और अदिश, सदिश और अदिश राशि में अंतर बताइए। तो आप अच्छी तरीके से बता सकते हो सदिश राशि कौन सी है, अदिश राशि कौन सी है। तो आप सदिश राशि बताइए। तो आप दाब किस जो कि कौन सी इकाई है, ठीक है, विस्थापन, वेग, त्वरण, बल, ये सब किस में आता है? सदिश राशि में। ठीक है, और बाकी इसके अलावा सब किस में आती है? अदिश राशि में। तो दाब आपका किस में आता है? दाब किस में आता है? अदिश राशि। अब सदिश और अदिश का आपको पता है, जिस भौतिक राशि का दिशा व परिमाण दोनों हो वह क्या कहलाती है? सदिश राशि कहलाती है। और जिस भौतिक राशि का केवल परिमाण हो, दिशा की आवश्यकता नहीं हो, वह अदिश कहलाती है। तो आपका दाब किस में आता है? अदिश में आता है। तो आप कंप्लीट करें, सदिश और अदिश में अंतर पता करने के लिए पिछली क्लास में आपने बताया था, आप अच्छे तरीके से उसको कवर कर सकते हो। ठीक है, निम्न तापी इंजनों का अनुप्रयोग होता है पनडुब्बी नौदन पे, या फिर तुषार मुक्त प्रशीतरकों रेफ्रिजरेटर में, या फिर रॉकेट प्रौद्योगिकी में, या फिर अति चालकता वाले विषय अनुसंधानों में, है ना। तो आप कह सकते हैं कि इसका जो कि फ्रिजों में होता है, या फिर रेफ्रिजरेटरों में होता है, या फिर पनडुब्बी नौदन में होता है, या फिर आपके रॉकेट में होता है, या फिर अतिचालक विषयक अनुसंधानों में होता है। तो आप बात करते हैं कि निम्न तापी या फिर, तो इसका उपयोग है निम्न तापी या फिर इसको क्रायोजेनिक इंजन भी कहते हैं। ठीक है, निम्न तापी या फिर क्रायोजेनिक इंजन, ठीक है, निम्न तापीय या फिर क्रायोजेनिक इंजन, इसका प्रयोग रॉकेटों में किया जाता है। ठीक है, इसका प्रयोग किसमें किया जाता है? इसका प्रयोग रॉकेटों में किया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर आपका रॉकेट प्रौद्योगिकी में हो जाएगा। ठीक है, इसको आप क्रायोजेनिक इंजन भी कह सकते हैं, निम्न तापीय इंजन भी कह सकते हैं। ठीक है, ये 0 डिग्री केल्विन तापमान पर कार्य करता है, तो आप कह सकते हैं कितने डिग्री पर? 0 डिग्री केल्विन पर, है ना, या फिर 0 डिग्री केल्विन से नीचे भी हो सकता है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। साधारण यंत्र किसी व्यक्ति की सहायता करता है। ठीक है, साधारण यानी आप समझिए ये आपका क्या है, कम काम करने में या फिर कम बल का प्रयोग करके भी उतनी ही मात्रा में काम करने के लिए, या फिर उतनी ही मात्रा में काम धीरे धीरे करने में, या फिर उतनी ही मात्रा में काम अधिक तेजी से करने में। सबसे पहले आप देखिए कि साधारण यंत्र है, भाई साधारण यंत्र है, पहले जो कि साधारण यंत्र की बात करें तो पहले आप जोड़ तोड़ अपने हाथ से करते थे। ठीक है, आजकल क्या है, ये कैलकुलेटर वगैरह से अपने आप जो कि साधारण काम हो जाता है। ठीक है, ये अगर क्या आपका हार्ड वर्क में तो सहयोग नहीं कर सकता, लेकिन क्या आप ये कुछ आपके समय की बचत कर देता है। उसी प्रकार आजकल बहुत सारे उपकरण ऐसे हैं, जैसे पहले जो कि आपके होल वगैरह निकालते थे उस समय आप अपने हाथ से होल निकालते थे, आजकल ऐसे ऐसे मशीनें आ रखी हैं जो आपको एक आदमी की तरह कार्य करके, मान लीजिए अगर एक दिन में टोटल मशीनें कार्य करे तो एक आदमी के बराबर कार्य करती है। ठीक है, तो वह क्या करती है, अपने आप तो नहीं कर सकती, अगर उसको छोड़ दे वह अपने आप तो कार्य नहीं कर सकती, लेकिन अगर उसके पास एक आदमी हो तो अगर एक आदमी अगर चाहे तो कम मेहनत के साथ अधिक काम कर सकता है, क्योंकि अगर उसके पास 3 मशीन है तो उस 3 मशीन की सहायता से वह 3 आदमियों की बराबरी कर सकता है अकेला आदमी। तो वह क्या कर सकता है, कम मेहनत करके ज्यादा काम कर सकता है, यानी कम बल का प्रयोग करके ज्यादा जो कि काम कर सकता है। तो आप मान सकते हैं इसमें आपके जो कि ये कारखानों वगैरह में इसके लिए जो कि आदमियों की कम जरूरत रहती है, तो ऐसा मैं कह सकता है, या फिर ये तो आपको समझने की बात थी, ये आपको कम काम करने में काम आती है। तो आपका साधारण यंत्रों का काम ये नहीं होता कि इसको काम कम करवाए, ठीक है, उतनी ही मात्रा में काम धीरे धीरे होते हैं। ठीक है, अब धीरे धीरे मशीन को लगाए बाद काम धीरे धीरे थोड़ी होता है, उतनी ही मात्रा में काम अधिक तेजी से करने में, तो उतनी ही मात्रा में काम तेजी नहीं। ये देखो इसका रियल आंसर ये रहा, कम बल का प्रयोग करके।
कम बल का मतलब बात यह है कि कम बल का प्रयोग करके और उतनी ही मात्रा में काम करने में। देखो जैसे मान लीजिए बात यह है कि व्यक्ति एक दिन में जैसे मान लीजिए कोई भी काम करता हो, है ना, अगर एक दिन में व्यक्ति 10 काम करता हो, ठीक है, 10 काम करता हो, ठीक है, और इसको मेहनत कितनी करनी पड़ती, पूरा दिन लगता, ठीक है, यानी उसको पूरा दिन, अगर उसको 10 काम करने के लिए XYZ कुछ भी मान सकते हो, काम इसमें कुछ भी ले सकते हो, अगर उसको 10 काम करने में पूरा दिन लगता हो, ठीक है, तो अगर वही व्यक्ति किसी यंत्र की सहायता करके या फिर किसी उपकरण की सहायता लेकर वह आधे दिन में या फिर 12 घंटे की बजाय 6 घंटे में वह 10 काम कर सकता है, 6 घंटे में, ठीक है, 6 घंटे में वह 10 काम कर सकता है। जैसे मान लीजिए किसी होल है, ठीक है, तो आप अगर 10 होल निकाल रहे हो तो उसको आपको हाथ से निकालने में पूरा दिन लग रहा है। अगर वही होल आप मशीन से निकालो तो आपको कितना घंटा लगेगा, 6 घंटे में आप जो कि 10 होल निकाल सकते हो। यानी आप कम बल का प्रयोग करके, उसी में आपको ज्यादा बल लगाने की आवश्यकता नहीं है, अगर वो तो मशीन है सब काम अपने आप करेगी, कम बल का प्रयोग करके उतनी ही मात्रा में कार्य को करेगी। तो ये आपका ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो आपको उपकरणों का फायदा यही होता है, यंत्रों का फायदा यही होता है, आप आसानी से हर काम को जो कि पहले से ज्यादा कर सकते हो, ठीक है। चलिए निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक तीक्ष्ण वर्ताकार पथ पर तीव्र गति से जाता हुआ 4 पहियों वाला वाहन, ठीक है भाई, मान लीजिए एक पथ है, जैसे इस प्रकार का पथ है, है ना, तो इसके ऊपर एक गाड़ी चल रही है, ठीक है, एक 4 व्हीलर गाड़ी चल रही है, कितना भाई ये 4 पहियों वाला है ना, ये कह रहा है 4 पहियों वाला एक वाहन चल रहा है, ठीक है, और ये कह रहा है तीव्र गति से, ठीक है, ये कह रहा है तीक्ष्ण वर्ताकार, यानी बहुत ही गोल घेरा है जिसमें वह तीव्र गति से अगर बोले तो वह बहुत फास्ट चल रहा है, ठीक है, बहुत स्पीड चल रहा है। अगर इसका कहने का मतलब ये यहां तक तो उसकी गाड़ी की परिभाषा बताई है ना, उसका देखो स्पीड बता दिया, उसकी जो कि गोल घेरा की मोड़ है, ठीक है, तो उस मोड़ का भी आपने डायग्राम बता दिया। उसके बाद में ये कहना क्या चाहता है ऑप्शन में देखिए, तो आपका पहला ऑप्शन है बाहरी पहियों पर उल्टेगा। अगर मान लीजिए अगर जब भी गाड़ी हमेशा याद रखिए, जब गोलाई में चलती गाड़ी है, है ना, अगर आपकी अचानक घुमावदार मोड़ है, उस घुमावदार मोड़ में गाड़ी अगर अपनी फुल रफ्तार से चलती है तो हमेशा पलटी मारती है, ठीक है। पलटी मारती है तो कभी अंदर वाली साइड में गिरी हुई मिली आपको, ठीक है। हमेशा याद रखिए, जब भी अगर गोल मोड़ के अंदर अगर गाड़ी एक्सीडेंट होती हो, अगर पलटी मारती हो तो हमेशा किस एंगल में जाती है, जो गोलाई का बाहर का घेरा है, ठीक है, गोलाई के बाहर का घेरा है उस साइड में आपकी जाएगी, ठीक है, उस साइड में जाकर ही गिरेगी, है ना। तो ये उसका कारण क्या होता है, उसका कारण होता है, एक तो होता है आपका अभिकेंद्रीय बल, एक होता है अपकेंद्रीय बल। पहला होता है अपकेंद्रीय बल और दूसरा होता है अभिकेंद्रीय बल, ठीक है। अभिकेंद्रीय बल और अपकेंद्रीय बल में दोनों में कारण यही है कि अभिकेंद्रीय बल में जो कि अंदर की ओर बल लगता है, है ना, यानी बहुत बार क्या ये आप जैसे आप एक किसी रस्सी के आप पत्थर बांध लीजिए, है ना, और पत्थर बांध के जैसे गोल घुमाओगे और जैसे उसको छोड़ोगे तो वह अंदर ना के बाहर की साइड जाएगा, है ना, तो ये हो जाएगा आपका अपकेंद्रीय बल, ठीक है। जबकि अभिकेंद्रीय का मतलब अंदर की साइड, अभिकेंद्रीय का मतलब अंदर के साइड जो कि बल लगाता हो उस बल को क्या कहलाता है, जो मतलब एक तो होता है आपके सेंटर की तरफ बल लगता हो, एक सेंटर के विपरीत तरफ बल लगता हो। अब जैसे इसका सेंटर की विपरीत दिशा में हो जाएगा, है ना, इस गोल घुमाव जो कि आपकी मोड़ है, इस मोड़ में अगर गाड़ी पलटी मारेगी तो बाहर की साइड जाएगी, न कि अंदर की साइड। बाहर की साइड जा रही मतलब केंद्र के विपरीत में, केंद्र के विपरीत में जा रही है, तो इसमें कौन सा हो जाएगा, अपकेंद्रीय बल हो जाएगा, है ना। तो ये हो जाए सबसे पहले तो इसका है बाहरी पहियों पर उल्टेगी, ठीक है, ये बाहर की साइड उल्टेगी, ये आपका जो कि कथन है सही हो सकता है, है ना। अगर आगे चले अंदर के पहियों पर उल्टेगी, कभी नहीं उल्टेगी गाड़ी। अगर जब गोल घेरे में स्पीड चल रही है तो कभी भी पलटी मारेगी तो बाहर की साइड में जाएगी, न कि अंदर की साइड में, तो अंदर के पहियों पर कभी नहीं उल्टेगी, ये आपका ऑप्शन गलत है, ठीक है, ये आपका कथन है गलत है। बाहर की तरफ फिसलेगी, बिल्कुल अगर पलटी नहीं भी मारेगी ना, पलटी नहीं भी मारेगी तो भी अगर वह स्लिप होगी, है ना, तो अगर उसमें क्या है जो फिसलेगी तो बाहर की साइड फिसलेगी, है ना। अगर रोड के किनारे से अगर उतरती है ना तो वह बाहर के किनारे पर उतरती है, न कि अंदर के किनारे पर। हमेशा याद रखिए, जब भी अगर गोल घुमावदार मोड़ हो तो अगर दिशा अगर जो कि आने वाले की कौन सी दिशा होती है, जाने वाले की कौन सी दिशा होती है, फिर भी आप याद रखिए जब आपकी गोल घुमावदार अगर मोड़ होती हो तो उसमें सभी गाड़ियां जो इस साइड से जाती हो वो भी बाहर के साइड मिलेगी आपको, और उस साइड से आती है वह भी बाहर, यानी सभी गाड़ियों का घुमाव है जो कि आपकी सड़क के बाहर के साइड आपको मिलेगा। तो उसका कारण ये सब की सब बाहर की तरफ फिसलेगी, तो बाहर की तरफ फिसलेगी मतलब ऑप्शन नंबर 3 भी आपका सही है। अंदर की तरफ फिसलेगी, कभी नहीं फिसलेगी। गोल घुमावदार घेरे में जो कि आपकी फुल स्पीड में जो गाड़ी चलती है वह अंदर की ओर, क्योंकि ड्राइवर उसको रोकना चाहिए फिर भी वह फिसल के बाहर की साइड जाती हुई मिलेगी। तो ये हो गया आपका अपकेंद्रीय बल, ठीक है, ये हो गया अपकेंद्रीय बल की परिभाषा। तो इसमें देखो बाहर की साइड पहिए उल्टेगा या फिर बाहर की तरफ फिसलेगी, तो ये आपके दोनों ऑप्शन है जो कि सही हो गए, जबकि दो आपके 2 नंबर और 4 नंबर आपका आंसर है गलत होगा। तो आप क्या करें, 1 नंबर और 3 नंबर को सही करने के लिए क्या करें, ऑप्शन नंबर 1 को राइट करें, ठीक है। ये गाड़ी है जो कि बाहर की साइड गिरेगी, है ना, क्या गिरेगी, बाहर की साइड गिरेगी, यानी उसका अंदर वाले पहिए उठेंगे, अगर गिरेगी तो अंदर वाले पहिए उठेंगे। तो आप कह सकते ये हो गई अपकेंद्रीय बल की परिभाषा, तो आप इसका समझ सकते हो। बाकी आपको अपकेंद्रीय और अभिकेंद्रीय बल पढ़ाएंगे तब आपको अच्छे तरीके से इसके बारे में समझा दिया जाएगा, ठीक है। देखिए निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, यदि केशिकत्व की परिघटना नहीं होती तो, ये कह रहे हैं जो केशिकत्व क्रिया नहीं होती तो, केशिकत्व क्रिया नहीं होती तो आप सभी ने केशिकत्व क्रिया के बारे में पढ़ा था, समझा था, सभी को पता भी है केशिकत्व क्रिया क्या होती है। केशिकत्व क्रिया देखो, यानी इसमें छोटे छोटे बारीक छेद मान लो कणों के माध्यम से है जो कि आपका उसमें प्रभाव या फिर रासायनिक प्रभाव कार्य करता है, ठीक है। जैसे मान लीजिए आपने जो पुराने टाइम में लालटेन देखा है, ठीक है, ठीक है, तो वो किससे चलते थे, केरोसिन से चलते थे, आप उसको दीपक बोल सकते हैं, ठीक है। तो उस दीपक में आपने देखा दीपक की जो बत्ती होती है, है ना, जो किसकी बनी होती है, वो किसकी बनी होती है, तो उस कपड़े के अंदर या फिर रुई के अंदर है जो कि तेल का चढ़ना, है ना, यहां पर देख लीजिए जैसे ये दीपक है, है ना, तो ये आपकी जो कि बत्ती है, तो इसके अंदर तेल भरा होता है, है ना, और ये बत्ती जलती कहाँ से है, देखो यहाँ से इतनी दूर में आपकी बत्ती जलती हुई मिलेगी, ठीक है। इसके अंदर तेल है और यहाँ क्यों जलती है, ये आपने कभी नोटिस किया होगा भाई, इसके दीपक के अंदर तेल है और ये बत्ती यहां से जलती है, बीच में से नहीं जलती है। तो इसका कारण यही है कि इसमें तेल का चढ़ना किस क्रिया का कारण है, केशिकत्व क्रिया के कारण। यानी इसके कपड़े या फिर रुई के अंदर या फिर इस बत्ती के अंदर है ना, जो इसका प्रयोग है केशिकत्व क्रिया के कारण छोटे छोटे छेदों के माध्यम से आपका जो कि तेल ऊपर की ओर चढ़ता है, जैसे ही तेल खत्म होगा तो ये आपका दीपक है जो बंद हो जाएगा। तो इसी प्रकार है जो कि आपके स्याही वाले पेन है, है ना, पुराने टाइम में आपके स्याही वाले पेन है, वह इसी प्रकार जो क्रिया के कारण करता, ठीक है। आप उसका क्या करें, पेड़ पौधों में पानी का सोखना, है ना, पेड़ पौधों के द्वारा पानी का सोखना, ठीक है। आप जो कि भूमि पर पानी डालते हो तो उसका केशिकत्व क्रिया के कारण है जो पौधे हैं जो उसका छोटे छोटे कणों के जो कि आप छेदों के माध्यम से अपने आप ही खींच लेते हैं। इसी प्रकार आपने देखा है जब बारिश होके बंद होती हो तो किसान है जो कि भूमि को उपजाऊ बनाने के लिए या फिर पानी जो कि वह जल्दी न सूखे, है ना, वह कुछ समय के लिए वह भिगोए रखने के लिए उसकी केस नली को तोड़ देता है। यानी भूमि की केस नली को तोड़ देने के लिए उसमें क्या कर देते हैं, बुआई कर देते हैं, है ना। बुआई कर देने से यानी सीधी पड़ी जमीन है तो उसमें जो कि आपके छेद होंगे तो वह जमीन जल्दी सूखेगी। तो इसके लिए इसकी केस नली को तोड़ने के लिए वह उसमें क्या निकाल देता है, उसमें बुआई कर देते हैं। तो बुआई करने से इस केस नली टूट जाएगी, वह जमीन है कुछ समय के लिए नहीं सूखती है। तो ये भी एक केशिकत्व क्रिया का उदाहरण है, है ना। तो यहाँ से आप समझ सकते हैं कि केशिकत्व क्रिया का अगर नहीं होती तो यहाँ पर क्या होता, तो केरोसिन दीपक का उपयोग मुश्किल हो जाता। देखो इसका दीपक का मुश्किल हो जाता, क्योंकि जो कि आजकल तो इसमें घी के या फिर तेल के दीपक जलाते हैं, तो अगर इसमें केरोसिन के, पुराने टाइम में केरोसिन से जो दीपक जलते थे तो उनके लिए ये प्रयोग करना मुश्किल हो जाता। अगर ये नहीं होती तो ये नहीं जलता, ये सबसे बड़ी बात, ठीक है। इसमें दूसरी बात ये है, कोई मृदुपयोग का उपयोग, कोई मृदुपयोग का उपयोग करने के लिए स्ट्रा का उपयोग नहीं करे पाता, ठीक है। तो ये इसका कोई करेक्ट जवाब नहीं है, ठीक है। स्याही शोक पत्र काम करने में विफल हो जाता, ठीक है, स्याही शोक पत्र काम करने में विफल हो जाता, बिल्कुल राइट बात है कि आप कागज के ऊपर स्याही गेर के देखो, स्याही तुरंत सोख लेगी, है ना। किसी कागज के ऊपर आप स्याही गेर के देखो तुरंत सोख लेगी। या फिर अगर बात करें तो आप किसी जो कि तोवाल है ना, ये आपका तौलिया होता है, उस तौलिए का एक किनारा आप बाल्टी में भिगो कर रख दो, ठीक है, एक किनारा बाल्टी के अंदर डुबो दो, बाकी तौलिया है जो कि बाहर की साइड पड़ा रहने दो। तो इस केशिकी क्रिया के कारण है ना आपका पूरा तौलिया है जो कि गीला हो जाएगा। किसके कारण, यानी इसे जो कि संवहन विधि के कारण है जो कि पूरा तौलिया गीला हो जाएगा, इसलिए इसी को भी इसमें शामिल कर देते हैं। तो स्याही शोक पत्र काम करने में विफल हो जाता है। तो ये भी आपका सही आंसर है। ये भी विफल इसलिए हो जाता है क्योंकि किसी के तो क्रिया के कारण तो ये साई सोख लेता है, अगर ये नहीं होती क्रिया तो ये भी विफल होता। ठीक है, बड़े पेड़ जिन्हें हम अपने चारों ओर देखते हैं पृथ्वी पर नहीं होते, बिल्कुल नहीं होता। ये क्रिया नहीं होती तो इन सभी के अंदर पानी डालना मुश्किल हो जाता, आप इसके जड़ों के अंदर अपने हाथों से पानी नहीं डाल पहुंच सकते। ठीक है, तो इस क्रिया के कारण ये पानी सोखता है और ये बड़े होते हैं तो ये हमें क्या देते हैं, छाया देते हैं, कार्बन जो कि ऑक्सीजन देते हैं। ये सब नहीं होता तो ये पेड़ पौधे हमें देखने को नहीं मिलते। ठीक है, तो आपके पास देखो ऑप्शन नंबर 1, 3 और 4 है जो कि आपके राइट हो गए, जबकि 2 इसका कोई करेक्ट आंसर नहीं है। तो हमारे पास देखो 1 3 4, 1 3 4 बोले तो सी ऑप्शन है जो कि एकदम से क्लियर मैच हो रहा है। तो आप क्या करें, सी ऑप्शन को राइट मान सकते हो। ठीक है ना। चलिए, वर्षा की बूंद की गोल आकृति का कारण क्या है? वर्षा की बूंद का गोल आकृति का कारण क्या है? तो गोल आकृति का कारण द्रव्य का घनत्व है, या फिर पृष्ठ तनाव, या फिर वायुमंडलीय दाब, या फिर गुरुत्व के कारण। तो गुरुत्व के कारण वर्षा की बूंद है जो कि गोल नहीं होती है, जबकि पृथ्वी पर पहुंचने में उसका गुरुत्वाकर्षण का बल जरूर कार्य करता है, लेकिन इसमें गोल करने का कोई कार्य नहीं होता है। वायुमंडलीय दाब की वजह से अगर इसमें गोल वाली कोई कंडीशन नहीं होती है। ठीक है, तो इसमें होता है पृष्ठ तनाव, जो कि पृष्ठ तनाव के कारण, पृष्ठ तनाव का कार्य होता है कम से कम न्यूनतम दूरी घेरने का जो कार्य है वह किसका होता है, पृष्ठ तनाव का। तो पृष्ठ तनाव के कारण ही वर्षा की बूंदें आपकी गोल होती है। ठीक है, यानी अपना गोल घुमावदार घेरा ग्रहण कर लेती है। अभी आपने देखा होगा कभी ओलावृष्टि के समय जब आपके ओले देखे होंगे तो ओले आपके एकदम से गोल मिलेंगे, तो वह किसके कारण मिलेंगे, पृष्ठ तनाव के कारण मिलेंगे। ठीक है, तो ये आप कर सकते हैं, ये पृष्ठ तनाव के कारण है जो कि वर्षा की बूंदें आपकी गोल नजर आती है। ठीक है, चलिए अगला पढ़े। बल गुणनफल है, बल किसका गुणनफल है? द्रव्यमान और वेग का, द्रव्यमान और त्वरण का, भार और वेग का, भार और त्वरण का। तो अगर बात करें तो बल निर्भर करता है, बल किसको कहते हैं? तो बल कहते हैं द्रव्यमान और त्वरण की, द्रव्यमान और त्वरण के क्षेत्र को, द्रव्यमान व त्वरण का जो कि क्षेत्रफल है उसको आप क्या कहेंगे, बल कहेंगे। ठीक है, तो बल गुणनफल है द्रव्यमान और त्वरण के। तब ऑप्शन नंबर क्या करेंगे, बी को राइट मानेंगे, द्रव्यमान और त्वरण का। जबकि भार और वेग का बल पर कोई कार्य नहीं है, भार और त्वरण का कोई कार्य नहीं है, द्रव्यमान और वेग का कार्य नहीं है। आप ऑप्शन नंबर बी को कलेक्ट करें, आप द्रव्यमान और त्वरण का। ठीक है, आगे चले, 1 किलोमीटर दूरी का तात्पर्य है। 1 किलोमीटर दूरी का क्या तात्पर्य है? तात्पर्य बोले तो 1 किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं? 100 मीटर होते हैं, या फिर 1000 सेमी होता है, या फिर 100 सेमी होता है, या फिर 1000 मीटर होता है। तो 1 किलोमीटर बराबर, ये तो साधारण सी बात है, सभी को पता है, 1 किलोमीटर बराबर 1000 मीटर होता है। ठीक है, कितना होता है ये सभी को पता है, 1 किलोमीटर बराबर 1000 मीटर होता है। 1 मीटर बराबर कितने सेंटीमीटर होता है? 1 मीटर बराबर कितना सेंटीमीटर होता है? 1 मीटर बराबर 100 सेंटीमीटर होता है। ठीक है, तो आप सभी को पता होगा 1 फुट में कितने सेंटीमीटर होता है। चलिए, जब एक पत्थर को चांद की सतह से पृथ्वी पर लाया जाता है, ठीक है, ये क्या करना है आपको, एक पत्थर को चांद से उठाना है और पृथ्वी पर उसको लाया जाता है। ठीक है, तो इसका द्रव्यमान बोले तो मास बदल जाएगा या फिर इसका भार बदल जाएगा, परंतु द्रव्यमान नहीं बदलेगा, या फिर भार और द्रव्यमान दोनों बदल जाएंगे, या फिर न द्रव्यमान और न ही इसका भार बदलेगा। ठीक है, तो अगर बात करते हैं इसके पत्थर को, मान लीजिए चंद्रमा से अगर या फिर चांद से सतह से अगर पृथ्वी पर अगर किसी पत्थर को लाया जाता है तो वहां पर इसका वजन था 10 kg। ठीक है, 10 kg ये था चंद्रमा पर। कब था? चंद्रमा पर। और इस पत्थर को उठाकर यहां ले आए पृथ्वी पर। कहां ले आए? पृथ्वी पर। तो इसका वजन कितना हो गया? 60 kg। ठीक है, कितना हो गया? 60 kg। अब देखो इसका भार तो बढ़ गया, 10 kg से कितना आ गया? 60 kg आ गया, और बाकी इसका कोई आकार प्रकार द्रव्यमान कुछ नहीं बदलता है। ठीक है, कोई कुछ नहीं बदलता। मान लो इसका भार बदल गया, देखो भार तो 10 kg से 60 kg हो गया, बाकी इसका द्रव्यमान में कोई असर नहीं पड़ता है। ठीक है, नहीं पड़ता है, इसका मतलब अब आपने कह दिया कि यहाँ पर 10 से 60 क्यों किया, तो यहाँ पर चंद्रमा और पृथ्वी पर वजन का अंतर कितना रहता है? 1/6, 1/6 भाग। चंद्रमा और पृथ्वी पर वजन का अंतर कितना रहता है? 1/6 भाग। तो आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी बोले तो इसका भार बदल जाएगा, भाई भार तो 10 से 60 हो गया, परंतु द्रव्यमान पर कोई असर नहीं पड़ेगा, यानी ये आकृति जो कि सेम टू सेम इसकी रहेगी। तो चलिए ये भी आप कंफ्यूज ना हो, इसका भार जरूर बदलता है। भार कितना बदलता है? 1/6। ठीक है ना।
किसी बल्लेबाज द्वारा क्रिकेट की गेंद को मारने पर गेंद समतल जमीन पर लुढ़कती है। भाई ये तो सभी ने देखा है, यहाँ से अगर क्रिकेट अगर गेंद के मारता है तो गेंद ऐसे लुढ़कते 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 यहाँ पर पहुंच जाती है, है ना, पहुंच जाती है। मान लीजिए ये हो गया, कुछ दूर लुढ़कने के पश्चात गेंद रुक जाती है। भाई गेंद हमेशा आपको पता है जैसे जैसे चलते चलते अपने आप रुक जाती है। कभी आपने देखा गेंद की आपने मारी और गेंद चलते चलते चली गई, ठीक है, तो गेंद कुछ दूरी पर जाकर रुकती है। क्यों रुकती है? कुछ दूरी के पश्चात वह रुक जाती है। गेंद रुकने के लिए धीमी होती है क्योंकि भाई पहले वह स्पीड में चलती है, फिर धीरे चलती है, फिर रुक जाती है। तो उसका कारण क्या है? बल्लेबाज ने गेंद को पर्याप्त प्रयास से हिट नहीं किया। अगर हिट कर भी दे तो उसको कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। अगर इसके कितनी भी अगर फोर्स से अगर बल से अगर उसको मार देना तो भी वह कुछ दूरी पर जाके बिल्कुल अवश्य रुकेगी, ठीक है। तो रुकेगी तो ये कह रहा है बल्लेबाज ने गेंद को पर्याप्त प्रयास से हिट नहीं किया, ये कोई करेक्ट जवाब नहीं है, क्योंकि बल्लेबाज ने इतनी पूर्ण कोशिश के बावजूद भी रुक जाती है, ठीक है। इसने फुल कोशिश की फिर भी वो रुक जाती है, तो ये उसका कोई फिक्स कारण नहीं है। वेग गेंद पर लगाए गए बल के समानुपाती होगा, ये बिल्कुल गलत है। वेग है जो कि इस पर लगाए गए समानुपाती होगा, ठीक है। समानुपाती होता तो वह चलती जाती है ना। यह कह रहे गेंद पर गति की दिशा के विपरीत एक बल कार्य करता है, ठीक है। ये कह रहे गेंद पर गति की दिशा के विपरीत एक बल कार्य करता है। उस बल को आप क्या कहेंगे? उस बल को आप क्या कहेंगे? घर्षण बल। क्या कहेंगे? घर्षण बल। उस घर्षण बल की क्रिया के कारण कुछ समय बाद में इसके विपरीत, जैसे बॉल इधर दिशा में जा रही है तो गेंद के विपरीत दिशा में एक जो कि आपका विरोधी विद्युत वाहक बल होता है, तो विरोधी बल है जो इस पर कार्य करता है और वह कुछ दूरी के जाने के बाद में बॉल को रोक लेता है, ठीक है। गेंद पर कोई असंतुलित बल कार्य नहीं करता है, यह गेंद विरामावस्था के आने के लिए प्रयास करती है। अगर उस पर कोई विरोधी बल नहीं होता, अगर उस पर असंतुलित बल कार्य नहीं करता गेंद विराम, तो गेंद अगर विरामावस्था में चलती तो वह रुकती नहीं, चलती जाती, क्योंकि इसके विपरीत एक बल कार्य करता है। वह कौन सा बल कार्य करता है? घर्षण बल कार्य करता है, जो कि कुछ समय के बाद में वह रुक जाती है। तो आपका करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, गेंद पर गति की दिशा के विपरीत एक बल कार्य करता है, ठीक है ना, एक विरोधी बल है जो कार्य करता है, तो आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? सी राइट हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया आज का आपका लास्ट क्वेश्चन। तो आप सभी को पता है कि आपके general science में किसी प्रकार का अगर क्वेश्चन बनेगा तो वह अगर मोस्ट जो कि अगर डीपली जाएगा तो हम भी वहां से समझ लेंगे, लेकिन क्या general science में आपके इससे ज्यादा हार्ड नहीं आएंगे, और जिसे भी हार्ड आएगा तो आपको मैं अच्छी तरीके से बता दिया जाएगा, क्योंकि अगर किसी के बारे में ना, जो कि आपका घर्षण बल वगैरह है ना, तो अदिश सदिश ये सब आप क्या करेंगे, धीरे धीरे क्या व्याख्या से पढ़ लेंगे। तो साथियों नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।